हलो बच्चों बीजन इंफिनिटियर क्लासेज में आप सभी का स्वागत है अब हम लोग आज क्लास 12 का परासरदाप चर्टर हम लोग स्टार्ट करेंगे जिसमें हम लोग पढ़ रहे थे परासरदाप किसे कहते हैं तो परासरदाप हमने आपको बता दिया था आज हम लोग उस फार्मुले पर डिसकस करेंगे फार्मुला क्या है हम लोग देखते हैं इस प्रकार से हमने बताया था आपको परासरदाप जो होता है प्रास्रण दाब यह होता है आपका पाई से इसको इंकित किया जाता है पाई द्वारा इसे परदर्सित किया जाता है ठीक है और प्रास्रण दाब की परिभासा हम ने बताई थी वह अत्रिक्त दाब वह अत्रिक्त दाब वह अत्रिक्त जाब जिसे बिलियन की और लगाने पर अब जिसे बिलियन की और लगाने पर लगाने पर लगाने पर या प्रसर्पक्रिया रुक जाए तो इसी अत्रिक्त दाब को क्या कहते थे परास्रण कहते थे अब कहा जाता है प्रयोग के दवरान या प्रयोग के उपरां या प्रयोग द्वारा पता चला प्रियोग दवारा पता चला कि लिफिर पराशरड दाब होता है यानि पाई जो पराशरड दाब होता है यानि पाई यह होता है समानुपाती होता है मोलर्ता के किसकी मोलर्ता होती है बिलियन की मोलर्ता होती है ठीक है ना बिलियन की मोलर्ता इसी के क्या होता है समानुपाती होता है कौन परासरड दाब तो ये हो गया हमारा पहला समी करड जिसमें बिलियन का जो मोलर्ता होती है वो समानपाती होती है परासरदाब के या आप कह सकते हो परासरदाब समानपाती होता है मोलर्ता के यानि कि अगर बिलियन की मोलर्ता बढ़ाओगे तो परासरदाब भी क्या होगा बढ़ाना पड़ेगा आपको यानि बिलियन जो जो बिलियन की तो और लगाया हो तो और दा बिलायक की और परास्ट दाब या दाब कितना है सव है माई लोग और बिलियन की और दाब कितना है असी तो हमने यह बताया था अगर बिलियन की और यह दाब बराबर कम होंगे जब दोनों तरफ सव सव हो जाएगा तो बिलियन की और कितना दाब लगा असी और बीस सव यान लगाए तो 20 जो अत्रिक दाव लगाए हो उसी को हम क्या कहते है परासरण गढब तो परासरण अगर बिलियन की मोलरता जादा हो जाएगी तो उसका दैसे बिलियन की मोलरता निए बिले ज्यादा मिल गया होगा तो इसका स्टारर मतलब है उसताव वाजदाब गड़ गया ह草गा तो असी के वाज़ार लah गैवा सततर हो सततर तो सथ लाने के लिए कदर लाना पड़ेगा 30 कि यानि हम दो लाजाना पड़ेगा आओ भार मिला दो को तो यान वैसे मोलरता बढ़ाओगे या बिले की मोलों की संख्या बढ़ाओगे वैसे वैसे परासरदाब भी बढ़ता जाएगा क्योंकि वास्ताप कम होता जाएगा तो परासरदाब हमें ज्यादा लगाना पड़ेगा तो इसी लिए हमने कहा है कि बिलियन की मोलरता जितनी ज्याद होगी परासर दाब भी उतना ज्यादा होगा इसी लिए यह एक दूसरे के क्या है समानुपाती है समझ गए तो यह पहला हो गया इसके बाद दूसरा आजाओ तो पाई जो होता है वो समानुपाती होता है तापमान के जो होता यानि परासर दाब होता है दूसरा परियोग किया तो देखा गया कि तापमान बढ़ाने पर और मुल ल traitा बढ़ती कर से याने मतलब रहा blyए यानी इसको भोलते हम सब्सक्राण है अगर ताप बढ़ाद होगे तो परासट दाप भी जादा लगाना पड़ेगा तो देखो आपका क्या उसमें से आपका रड़ाप बने शोंद बने बने नहीं भाब बने बने तो जल की मात्रा कम नहीं हो जाएगी तो बिले क्या हो जाएगा आपका ज्यादा हो जाएगा बिलायक कम हो जाएगा तो बिलायक कम होता चला जाएगा बिले के पेच्छा बिलायक कम होगा इसलिए बिलियन की मोलरता क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी बिलियन की मोलरता बढ बड़ जाएगा ना आप लोग जानते हो बिलियन की मो लगता का फिल्वूलो क्या होता है गinental यंब बराबर मोलो की संख्या किसके ओड़ मेर्द पी बिले लो की संख्या बिलियन का अगंन कि सम्होंसमें होना चाहिए लेतार में कि तीक है ना किन क्या होता है वो विले की मोलों की संखिया बटे बिलियन का न का इतन होता है यहां से और अब करते हैं लखा क्राइब डूसे सब्सक्राइब नबर खिरुसे संभिकरण से देखो पहले एवं दूसरे समीकरण से पहले और दूसरे समीकरण से देखो क्या होगा पाई जो होगा वो समानुपाती होगा किसकिस के समानुपाती होगा किसकिस के समानुपाती एक इसको हटाते हैं तो एक स्थिरांक आता है कि बराबर लेकर के कि स्थिरांक लाते हैं इसको लिखा जाता है आए और एक स्थिरांक है कि इसको कहा जाता है बिलियन इस्थिरांग लिख दे रहें आर गुड़े एम गुड़े टी ठीक है यह हो गया आर गुड़े एम गुड़े टी यह हो गया जहां पर आर क्या है आर क्या है आर बोलते हैं बिलियन इस्थिरांग आर को क्या कह रहता है बिलियन इस्थिरांग और इसका मात्र या इसको बोल सकते हो इसका जो मान होता हमेशा इस्थिर रहता है इसका मान होता है जीरो दस्मलो हां रुका रहता है जीरो दस्मलो जीरो आट दो एक एटियम लीटर प्रती मूल कैल्बिन ठीक यह इसका मात्रक के साथ हमने लिख दिया है मान ठीक है आर का मान हमेशा इतना लेना है आपको कितना लेना है जीरो दस्मलो जीरो आठ दो एक एटियम लीटर प्रती मूल कैल्बिन इतना लेना है ठीक है ना अब देखो पाई इकोल टू एम आर्टी या इसे लिख सकते हो पाई इकोल टू आर एम टी ठीक है ना यहां तक आप लोग लिखोगे पहले अब इसको हम इरीज कर दे रहे हैं है ना अब ठीक है अरे कोई बात नहीं अब वान है ना अब देखो इदा हमने क्या लिखा था पाई इस इक्वेल टू एम आर्टी पाई इकोल टू एम आर्टी लिखा है ठीक है ना पाई इकोल टू एम आर्टी अब समझे अब देखो क्या करते हम लोग एम की जगहें पर हम यह लिख दें क्या यह लिख सकते हो एन बाई बी यह एन बाई बी लिख सकते हो ना तो पाई इस इकोल टू एम की जगहें पर क्या लिख देते हैं एन बी बाई बी आर टी बीच बीच में गुड़ा है एस लिख दो ठीक है ना अब देखो क्या एन बी की वैलू रखेंगे लिकिन अभी फिलाद समझाने के लिए एक काम करते हैं बी को यहां ले आए तो तो क्या हो जाएगा पाई इंटू बी एस लिख दें इस इकोल टू एन बी आर्टी हो जाएगा नहीं हो जाएगा यह जानते हो कौन सा फार्मूला है आदर्स गैस समी करण आदर्स गैस समी करण क्या है वो सही है सही है आदर्स हही लिखा रहता है दाप पे रहता है आदर्स सही है सही है आदर्स गैस समीकरण का यह फर्मुला होता है पढ़ा होगा आपने आदर्स गैस समीकरण होता है पीबी इस इक्वल टू अनार्टी जहांपर पी क्या है दाप प्रेसर अभी क्या है आईतनस एन क्या है मोलग संख्या four Hai गैस का स्थिरांग जिसको यहां ने के इस्थिरांग लिखा है और पि क्या है ताप मान है अब देखलो इन को मिलाओ क्या दोनों सीम है दोनों को मिलाएए क्या दोनों से मैं अरे पी लिखा है तो ये भी कोई बाप है कौन āटा पराक्सवरा कॉन तो है भी यहां भी लिखाए भी यहां भी लिखा एंझा भी यह जो से प्राफ्ट कर दिया है यहां पाइब टूर ना इसको लिखने के बाद अब देखें अब क्या करते हैं हम यहां से ही इसको आगे बहाते हैं यह तो आपको समझाने के लिए था कि pb is equal to nrt जो के कि से आता है यह दोनों लगब लगब से सेंदे हो के मुलों की संख्यागन निकालनी है तो ब्राइन या बिलाय का द्राइब हैlli जिसका भी द्रार निकालना हो विले का द्रामाँ बटे मेले का मूलरह बटे भीम इत्र इसमाल मूलरह इत्पर इसमें क्यों फ़ी तंक देखों क्या करना нач अब क्या लिखना है इसमाल एंबी बटा कैप्टल एंबी गुड़ा बीस लिख दें ठीक क्योंकि आप जब इसको बटा में नीचे है ना यह उपर जब लिखोगे तो यह एंबी नीचे चलाएगा किस से गुड़ा हो जाएगा बीस से गुड़ा हो जाएगा गुड़े आर गुड़े टी अच्छा एक चीज समझो बात को यह जो होता है यह लीटर में होना चाहिए कि अगर मिलिल तो एक हजार से उपर गुड़ा कर देना पाई is equal to एंबी गुड़े एक हजार बटा कैप्टल यंबी गुड़े बीयस अब यह किसमें होना चाहिए मिली लीटर में ठीक और गुड़े आर गुड़े टी यह हो जाएगा हमारा अंतिम फार्मूला हां एम कमान डायरेक्ट आपकूट कर सकते हैं वहल लारता यह उत्ति हैं इतना बड़ा इतने हैं मोल लंट यहां यह उता नहया हएर तो तो जो लास्ट में अंतिम में जो फार्मूला आया है वो मोलरता का इतना बड़ा फार्मूला आया है बाकि आर ओटी वही लिख दिया उठाके आर का मान हमेशा स्तरांक होता है आर का मान इतना ही रखिएगा हर बार इतना ही ठीक है ना हर बार इतना रखिएगा सही रहे जाए हाँ इसको लिख लीजी आप लो कि देखे 2030 का यह पेपर है यूपी बोल्ड का है और इसमें एक प्रस्न आया था आपके लिए प्रस्न यह आया था कहां गया यह आया था आया था गड़ना कहां लिखे 27 डिगरी सल्सियस टाप पर लिखे 27 डिगरी सल्सियस टाप पर चौथा का घा है यह आया था चौथा का घा तीन नंबर में प्रस्न आया था 27 डिगरी सल्सियस टाप पर यूरिया 27 डिगरी सल्सियस टाप पर यूरिया ब्रेकट मिलखना था अडूभार साट अडूभार साट मिलकरा करकर पर यूरिया प्रतिसत प्रतिसत डबलू बाई बी डबलू बाई बी लिखाए बी ड्रमान आइतन प्रतिसत ठीक है जलिये बिलियन का परास्रण दाब ग्याद कीजिए और आर कामान ये दिया है कि आर कामान दिया है अब मुद्ध का परास्रण दाब ग्याद कीजिए देखो यह फार्मूला है एंब बीक के लिखा है प्रतिसत है प्रतिसत है मतलब पाच हो जाएगा एंबी और आइतन कितना हो जाएगा सव समझ गए बिलियन का आइतन कितना होगा 100 यानि 100 ml हां यह 100 ml हो जाएगा और कितना है पाच गराम हो जाएगा और यह अडूभार कितना दिया है 60 न तो यह 60 हो जाएगा और का मान यहीं रख दो और किसमें होगा कैलविन में लिखना तो आपका आजाएगा तीन सो इसको हटा दे रहे हैं आपको जो फार्मूला इस्तमाल करना है वह करना है यह वाला नीचे वाला है ठीक है क्या क्या दिया गया है ताप दिया गया है सक्ताइश डिगरी सट्सियस इसमें आप 273 जोड़ दोगे तो कैलविन में आ जाएगा यानी 300 कैलविन तीन सो कैल्विन आ गया ताप यहीं टी के जगहें पर क्या लिखोगे तीन सो ठीक है और एंबी कितना है पांच ग्राम पांच प्रतिसद दिया है ना तो पांच ग्राम अच्छा बीएस कितना है सव ग्राम सव एमिल बीएस कितना है सव एमिल और अडुभार दिया है ना कैप्टल यंबी कितना दिया हुआ है साथ साथ लिख देजिए और आर कमान आपको दिया है जीरो दस्मनो जीरो आट दो एक एटियम लीटर प्रति मोल कैल्विन अब लिख दीजिएगा ग्राम प्रति मोल कि यह सब उठा करके इसमें रख दो और आइंसल लाओ कितना एंसर आया है इसको लगाते हैं यहां पर कि पाई इस इक्वल टू एंबी कितना है पाच गुड़ा एक हजार बटे साथ गुड़े सो गुड़े आर कितना है हां ठीक है तो अगर एंसा आ रहा है तो सही है तीन सो अच्छा देखो यह कितना जीरो कैंसिल हो रहा देख लो एक जीरो दो जीरो तीन जीरो एक जीरो दो जीरो पीजिरो कनसिल हो गया अब दोको साथ का इससे करता है नहीं करता है छे का छे करनम छे और यह पचास हो जाएगा हो जाएगा नहीं हो जाएगा अच्छा अब पचास को पास से कर दो तो कितना आएगा धाइसो अब धाइसो को किस से गुड़ा कर दो जीरो दस्मलो जीरो आठ दो एक से गुड़ा कर दो बस जो अंसर आएगा एटियम में अंसर आएगा जो भी अंसर आएगा आपका एटियम में अंसर आएगा बीस दस्मलो पांच दो पांच एटियम में अंसर यही आयत है और इतना ही आपको करना था फार्मूला पता हो आप सीधे इतना लगा दो बजनी एक लाइन दूई लाइन तीन लाइन चाल लाइन चाल लाइन का सवाल था तीन नमबर मिलना था ठीक है सब्सक्राइज जिगरी सल्शिय स्थाप पर सब्सक्राइज जिगरी सल्शिय स्थाप पर 10 ग्राम यूरिया थाइस सो मिलिलीटर बिलियन में उपस्थित है थाइस सो मिलिलीटर बिलियन में उपस्थित है तो परास्रण दाप की गड़ना कीजिए यूरिया का अडुभा लिखलो साथ यूरिया का अडुभा लिखलो साथ और आर बराबर लिखलो याद हो गया हो गार तो आए बराबर कितना है जीरो दसमलो जीरो आठ दो एक थोड़ा सा देना तुम वह इसको कि कर रहे हो गुड़े आर कितना है गुड़े तीन सो तो ढ़ाई सो करना और ढ़ाई सो चौका ठीक कि यह जीरो से जीरो कैंसिल छे का यहां पर करेंगे तो छाए कंदम और छे पचास को गया हो गया अब पचास चौका कितना होता है 200 हो गया ने 200 अब 200 जब हो जाएगा तो यह इसका मतलए पाई बराबर 200 गुड़े 0.082 अब दुई से कर लो गुड़ा दुई से करोगे और दुई 0 गढ़ा देना पीछे ठीक है तो यह देखो यह आप का जाएगा दुई दुई एकर्णम दुई दुई जुननी चार ठीक है ना अदुई 0 लिख देना पीछे ठीक और दुई अठे 16 अब कितने पाद दस्मलों लगाएंगे एक दो तीन एक दो तीन बाइगा दस्मलों चार दोओ-एटियम द्तों यहाँ पर आपको कल्कुलेटर की जरूरत भी नहीं थी कि और दो दुन्नी पकूर होता है दोसंनी चार भी होता है दोसंनी पूर होता है गया है कुद अंतिम सवाल इससे समंधित अंतिम सवाल बुकलाए हो लाब बुकलाए हो तो देना एक लाख पचासी हजार एक लाख पचासी हजार मोलर द्रमान वाले मोलर द्रमान वाले एक बहुलक के बहुलक के एक ग्राम मोलर द्रमान वाले एक बहुलक कि बहुलक होता है एक लग का बहु पाई बहुलक मतलब बड़ा बड़ा आपका योगिक होता है इसको बहुलक का बहुलक के एक ग्राम को 37 डिगरी सल्सियस कितना है 37 डिगरी सल्सियस पर एक ग्राम को 37 डिगरी सल्सियस पर 457 जल में घोलने पर जल में घोलने पर जल में घोलने पर उत्पन बिलियन के परासरड़ दाब का परिकलन कीजिए उत्पन बिलियन के परासरड़ दाब का परिकलन कीजिए ब्रेकट में लिखा है पास्कल में खाली फार्मूले में रख देना है आपको पास्कल में हां पास्कल में बताना है आप एटियम में निकाल लो पास्कल में बदल देना हां एक एटियम बराबर होता है लगभग दस की घात पाच पास्कल एक एटियम बराबर इतना होता है वह लिखा है प्रस्में पास्कल में बताना है प्रस्में बस फार्मूले में लिख दो पाई बराबर इसमालम्बी कितना है एक गराम सेखी गराम तो है अच्छा एक गुड़े एक हजार बता एक लाक पचासी हजार गुड़े आइटन कितना है चार सो पचास गुड़े दूई मैं जीरो जीरो आठ दो एक और जीरों कितना कटेगा एक दो एक जीरो यहां भी गियां एक जीरों अब जो बचा है उसको कर दो हां यहीं गुड़ा कर दो कोई दिक्कत नहीं यहीं प्राप गुड़ा कर दसक्राइब आप पाई एटियम में निकाल करके बाद गुड़े दसक्राइब पांच लिख देना है तो करना तो पड़े गाली ना माइनस थ्री और भी थोड़ा सब्सक्राइब बढ़ाओ जो भी जो भी थोड़ा बढ़ाओ हल्का कि अब बस ज्यादा नहीं दो अंकतर लेके जाओ इससे ज्यादा नहीं दो बताओ कितना या रहा है कर दो अब बहुत दो कि अब अब कर दो अब अब अ कर दो माइनस थाइब कहा है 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 नहीं जी और कुछ लिए इसको तीन से गुड़ा करो पहले एकत्यस से जितना आ रहा है करोगे 06 08 2 1 को 31 से गुड़ा करो इस जीरो जीरो आठ दो एक तीन से करो तो 1 2 3 4 आया है 2 दस्मेलों पांच 4 5-1 इतना आया है उपर 2 दस्मेलों पांच 4 5 एक बुपटा इसको करते हैं देखो इसका कितना कितना आता है युषियर गिलाई आ इसका कितना है नीचे वाला बताओ आठ हजार तीन सो पत्चीस तीन सो पत्चीस हाँ बताओ फिर कितना आया है जीरो पॉइंट जीरो जीरो और जीरो और थ्री टू जीरो फाइट सेवन अरे ठीक है ठीक है अब देखो अब इसको पहले पास्कल में बदला जाए तो पहले सुनलो आप इस दस्मलों को यहां लेकर चलेगा यहां तक पाच अंग तरह लेकर जाओ एक दो तीन चाहर तो यह हो जाएगा कितना तीज तसमलों पाग साथ बूड़े दस घात माइनस अगर आप इसको दाये लेकर जाते तो घात कितना हो जाएगा तो गात माइनस में होगा कितना मैनिस में होगा कितना आगे बढ़े हो एक दो तीन चाहर है यहीं तो पाइच लगाए हो तो इसलिए दस के माइनस पाच अच्छा है आए प। अगर पास्कर में लिखना होता तो क्या करतें तीन दसमलो तीना dieta हमाने चाहने देते हैं फास्कार यह मार खाया तो यह कट नहीं जाएगा यह माइनस में उस्ट्र आंके तर्य उस्ट कि स्वाइब कर ऊचैनिसा किizada पा पास्कार यही आ जाएगा हमारा को घए रुप जा रुप जा रुप जा रुप जा हो गया है चलो बोल रहे हैं एक प्रोटीन के 200 ml जलिये बिलियन में एक प्रोटीन के 200 ml जलिये बिलियन में एक दस्मलों दो छे ग्राम एक दस्मलों दो छे ग्राम दो छे ग्राम प्रोटीन है यानि प्रोटीन का द्रमान दिया है इसके बाद 300 कल्विन पर 300 कल्विन पर बिलियन का पराश्रण दाब 300 कल्विन पर बिलियन का पराश्रण दाब दो दस्मलों पाथ साथ दो दस्मलों पाथ साथ गुड़े दस के घात माइनस तीन बार बार मात रखे पाया गया तो प्रोटीन के तो प्रोटीन के तो प्रोटीन के मोलद रम्मान की गड़ना कीजिए आपको कैप्टल अंबी बताना रहेगा छीकए निकाल लीजिएगा बाकी सब दिया है कैप्टल अंबी निकालना रहेगा बस छीकए इसको आप लोग वोमवर्क में रखेंगा आज के लिए बस बच्चो इतना ही हम लोग कल पढ़ेंगे पृती लोन परासर रग आरो जिस किस तरह से हम लोग आरो द्वारा पानी को या जल को सुद्ध किया जाता है ठीक है ना कल पढ़ा जाएगा हन्यवाद